हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त Amarendra Tiwari and you are watching BodhisattvaPCS। आज के इस इंपॉर्टेंट लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं इंपॉर्टेंट Geographical साइट्स के बारे में, जो आपके आने वाले 69 bpsc pre exam के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। हमने छियासठवीं, सड़सठवीं, अड़सठवीं के लिए भी ये स्पेशल सीरीज प्रोवाइड कराई थी और यहाँ से एक से दो प्रश्न जो भी Geographical साइट्स पूछे गए थे वहाँ से लड़ गया था। ठीक है, यदि आपने Geography के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का एनालिसिस किया होगा तो आपको पता होगा कि जो इंपॉर्टेंट साइट्स पूछे जाते हैं ना BPSC के द्वारा, वो कहीं ना कहीं current affairs से एफिलिएटेड होते हैं, करंट में बने होते हैं और उसी का स्टैटिक पोर्शन उठा के BPSC के द्वारा पूछा जाता है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए, इस आशा के साथ कि इस बार भी आपको ये हेल्प करेगा, हमारे द्वारा प्रस्तुत है important Geographical sites for 69 BPSC preliminary examination. चलिए शुरू करते हैं। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कर दीजिए और वीडियो पसंद आएगा तो उसे जरूर लाइक करना। उबिनास ज्वालामुखी, उबिनास वोल्केनो। देखिए उबिनास वोल्केनो यहाँ पे Geographical साइट्स है, तो सबसे पहले किस कंट्री में आपको पता होना चाहिए, पेरू का एक ज्वालामुखी है उबिनास वोल्केनो। इसी में अभी हाल ही में बहुत ज़्यादा इरप्शन हुआ है, जिसे आसपास के क्षेत्रों में लगभग 60 दिनों की इमरजेंसी घोषित करी गई है। और ये आपको पता होना चाहिए कि ये प्रशांत महासागर के किनारे रिंग ऑफ फायर का हिस्सा है। और रिंग ऑफ फायर क्या है, ये ज्वालामुखी क्षेत्र है, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ज्वालामुखी वोल्केनो इरप्शन होता है और साथ में यहाँ पे भूकंप वगैरह आता रहता है, सुनामी वगैरह आते रहते हैं। ये वाला हिस्सा यदि आप प्लेट टेक्टोनिक आपने पढ़ा होगा तो आपको पता होगा, प्रीवियसली BPSC के द्वारा प्लेट टेक्टोनिक से भी संबंधित प्रश्न पूछे जा चुके हैं, मेजर और माइनर, माइनर प्लेट्स के बारे में। ठीक है, तो ध्यान में रखना, आपको ग्यारहवीं और बारहवीं का एनसीईआरटी का रिवीजन करके ही BPSC के एग्जाम में बैठना चाहिए। अगला हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है दारफुर क्षेत्र। दारफुर क्षेत्र ये सूडान का पश्चिमी हिस्सा है, आप देख रहे होगे ना, ये दारफुर किसका हिस्सा है, सूडान का पश्चिमी हिस्सा है। ठीक है, ऑब्वियस हम ये नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट ऐसे मापते हैं ना Geographical लोकेशन, तो ये सूडान का पूर्वी हिस्सा हो गया और ये पश्चिमी हिस्सा दारफुर क्षेत्र है। क्यों चर्चा में बना हुआ है, इसे हम क्यों पढ़ रहे हैं? संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार कार्यालय के द्वारा कहा गया है कि सूडान के पश्चिमी क्षेत्र दारफुर क्षेत्र, पश्चिमी क्षेत्र दारफुर में सामूहिक एक, एक सामूहिक कब्र देखा गया है, जिसमें मसालिट जाति के लोगों के साथ कम से कम सत्तासी लोगों को दफनाया गया था, इसलिए चर्चा का विषय बना हुआ है। मसालिट आपको पता होना चाहिए कि पश्चिमी सूडान और चाड के पूर्वी हिस्से में रहने वाला एक जातीय समूह है। तो आप देखना यहाँ पे ये चाड है और यहाँ पे दारफुर क्षेत्र है सूडान का। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है चेन्नई व्लादिवोस्तोक समुद्री मार्ग। प्रपोज्ड मार्ग है और ये बनने वाला है यहाँ से, ये चेन्नई से व्लादिवोस्तोक तक। ठीक है, ये मलक्का मलक्का जलडमरू मध्य, ठीक है, उसके बाद South China Sea, Japan Sea से होते हुए जाएगा व्लादिवोस्तोक तक, चेन्नई से व्लादिवोस्तोक तक, ठीक है। इसका जो प्रपोज्ड मार्ग है यह लगभग छप्पन सौ किलोमीटर समुद्री, सॉरी छप्पन सौ समुद्री मील के बराबर है, जो लगभग तीन दस हज़ार तीन सौ किलोमीटर के बराबर बैठता है। इसके आरंभ होने पर परिवहन समय जो कि बत्तीस दिनों का लगता था, अब घटकर बावन दिन हो जाएगा और जो इनपुट होता था, जो इसमें लागत होता था, उसमें थर्टी परसेंट की कमी आ जाएगी। तो ऑब्वियस जब सामान का हम एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हैं तो जो भी उसमें खर्चा लगता है वो सामान में अप्रत्यक्ष रूप के उसके प्राइज में, फाइनल प्रोडक्ट के प्राइज में जुटा होता है, ठीक है। कॉस्ट इनपुट उसमें लगा होता है तो सामान का प्राइस जो है हाई होता है। अब इस जब लागत कम होगा तो कम दामों में हमें सामान अवेलेबल होंगे, ठीक है। तो ये इसका एक अप्रत्यक्ष लाभ हो गया। इसके बाद हमारा अगला टॉपिक है माली। माली में हाल ही में संवैधानिक जनमत संग्रह हुआ है जिसका यूएन के द्वारा प्रशंसा करी गई है, जिसकी राजधानी बमाको है। माली साउथ अफ्रीका अफ्रीका का एक देश है, ठीक है, आपको ध्यान में रखना चाहिए ये, ठीक है। अगला हमारा टॉपिक है सूरीनाम। सूरीनाम में हुआ क्या है, क्यों हम पढ़ रहे हैं? भारतीयों के आगमन की डेढ़ सौवीं वर्षगांठ मनाई गई है यहाँ पे। आपको पता होना चाहिए कि चार से छः जून 2023 तक भारतीय राष्ट्रपति ने सूरीनाम की भारतीय मतलब राजकीय यात्रा करी और 5 जून 2023 को सूरीनाम में भारतीयों के आगमन की डेढ़ सौवीं वर्षगांठ मनाई गई, ठीक है। ये आप देख रहे होगे, ये ये सूरीनाम की राजधानी है पारामारिबो, ठीक है। आप देख रहे होगे फ्रेंच गुआना इसके पूरब में है और पश्चिम में गुयाना है, ठीक है। ध्यान में आपको रखना चाहिए। कभी भी Geography पढ़ो ना तो साथ में आपके मैप जरूर होना चाहिए। इस अवसर पर भारतीय राष्ट्रपति को सूरीनाम के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Grand Order of the Chain of the Yellow Star से सम्मानित किया गया। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये करंट अफेयर्स का भी पॉइंट है और साथ में Geographical Geography के रूप से इंपॉर्टेंट है ही। सूरीनाम की यदि भाषा देखो देखोगे तो आप अचंभित हो जाओगे। साउथ अमेरिका के देश है, यहाँ पे हिंदी बोली जाती है, अवधी बोली जाती है, अंग्रेजी बोली जाती है, सरनामी बोली जाती है, इंडोनेशियाई बोली जाती है, चीनी बोली जाती है। तो मैक्सिमम भाषाएं तो इसमें एशियाटिक लैंग्वेज हैं इसमें, ठीक है। तो ध्यान में रखना सूरीनाम और राजधानी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट है इथोपिया। राजधानी अदीस अबाबा, हॉर्न और हॉर्न ऑफ अफ्रीका का सबसे बड़ा भू आबद्ध देश है, ठीक है। और हॉर्न ऑफ अफ्रीका में कौन कौन से देश आते हैं? इरिट्रिया आता है, इथोपिया आता है, जिबूती आता है और सोमालिया आता है, ठीक है। ये वाला हिस्सा हॉर्न ऑफ अफ्रीका में आता है, ध्यान में रखना। यहाँ से हमेशा प्रश्न पूछे जाते हैं कौन कौन से कंट्रीज आते हैं, तो ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अगला टॉपिक है सेनकाकू द्वीप समूह।
सेनकाकू द्वीप समूह ऑब्वियस आप न्यूज़पेपर पढ़ते होंगे तो हमेशा आपको पता होगा, ये जापान और चाइना के बीच का कंट्रोवर्शियल द्वीप समूह है, ठीक है। यहाँ पे चाइना और जापान ने इस विवादित द्वीप समूह पर समुद्री और हवाई घटनाओं के लिए सैन्य हॉटलाइन स्टैब्लिश की है। ये आपका सेनकाकू आइलैंड है, ठीक है, ध्यान में रखना, ईस्ट चाइना सी में के ये बगल में है यहाँ पे, ठीक है। अगला है हमारा इंपॉर्टेंट कैस्पियन सी, हमेशा पूछा जाता है, Geography के लिहाज से इंपॉर्टेंट है और इसको माना जाता है world largest inland body of water, often describe of world largest lake, मतलब विश्व का सबसे बड़ा लेक भी माना जाता है। एक फुल फ्लेज सी के जैसे ये दिखता है, ठीक है। इसमें Volga river, Ural river, Kura river और तरक रिवर जो है आके इसमें मिलती हैं। और इसको सराउंड करने वाले देश कौन-कौन से हैं आप ध्यान में रखना, पूछा जा सकता है, पूछा जाता है हमेशा, पूछा क्या जा सकता है कि कैस्पियन सागर को टच करने वाले कंट्रीज कौन-कौन से हैं, तो आपको पता होना चाहिए। पहला तो है कजाकिस्तान, दूसरा है रशिया, तीसरा है अजरबैजान, चौथा है ईरान और पांचवा है तुर्कमेनिस्तान। तो हमेशा पूछा जाता है, ध्यान में रखना, ठीक है। अगला हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है इजराइल और आपका फ़लस्तीन, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हमेशा यहाँ झगड़ा वगैरह होता रहता है, तो आप ध्यान में रखना, ठीक है। यहाँ पे देखो इजिप्ट है, इजिप्ट भी आज का इंपॉर्टेंट हम पॉइंट पढ़ने वाले हैं। ये गाजा पट्टी है और ये वेस्ट बैंक है, ये जो कंसीडर किया जाता है फ़लस्तीन के रूप में कंसीडर किया जाता है, और ये पूरा हिस्सा जो है ये इसे इजराइल कहा जाता है, ठीक है। और ये हमेशा यहाँ पे गाजा पट्टी में इजराइल जो है हमेशा धमाका वगैरह करता रहता है, जो भी कारण हो, और इसके लिए हमेशा चर्चा का विषय बना होता है, ठीक है। इजराइल के बगल में यहाँ पे देखो जॉर्डन और वेस्ट बैंक के बीच, या यूँ कहे इजराइल के बीच यहाँ पे डेड सी है, तो डेड सी का लोकेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। साथ में गोलन हाइट्स, गोलन हाइट्स भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पहले सीरिया का भाग था और उन्नीस सौ सड़सठ में इजराइल ने इसे अपने कब्जे में ले लिया, ठीक है। इजराइल की राजधानी तेल अवीव और आपका फ़लस्तीन का जेरूसलम, आप ध्यान में रखना। या उत्तर में लेबनान, उत्तर में लेबनान की बात करें, फिर सीरिया की बात करें, जॉर्डन की बात करें और इजिप्ट से पूरब में सीरिया और इजिप्ट से घिरा हुआ है, ठीक है, आप ध्यान में रखना। अगला हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ईस्टर द्वीप। हाल ही में वैज्ञानिकों ने इस द्वीप की एक सूखी हुई झील में मोई की प्रतिमा की खोज की। तो ये कहाँ है? ईस्टर आइलैंड यहाँ पे है, आप देखोगे पैसिफिक ओशन का, पश्चिमी पैसिफिक ओशन का एक हिस्सा है और ये जो है यहाँ पे चिली देश का जो है आधिपत्य है इस पे, ठीक है। चिली देश का इस ईस्टर आइलैंड जो है ये चिली देश का है।
ठीक है, ध्यान में रखना, ये है चिली आपकी कंट्री ईस्टर आइलैंड। ठीक है, इस द्वीप का निर्माण तीन ज्वालामुखियों से हुआ है, पाइको, रानोकाउ और तेरे तेरे वोका। इसका अधिकतर द्वीप जो है रामानुई राष्ट्रीय उद्यान में संरक्षित है। और आपको लग रहा होगा कि ये मोई की प्रतिमा क्या है, तो पहले हमें ईस्टर द्वीप कहाँ पे है ये बात पता चल गई। फिर मोई की प्रतिमा क्या होती है, देखिए मोई की प्रतिमा एक एकाश्म पत्थर से निर्मित मानव आकृतियां हैं, इन्हें रापानुई नामक मूल निवासियों के द्वारा निर्मित किया गया है। आपको पता होना चाहिए कि उन्नीस सौ पंचानवे में यूनेस्को के द्वारा ईस्टर द्वीप को विश्व धरोहर स्थल में शामिल किया गया है। किसका हिस्सा है ईस्टर द्वीप? तो चिली का हिस्सा है। हमारा अगला जो टॉपिक है वो भारत का उत्तरी पूर्वी क्षेत्र है। देखिए मणिपुर में कई महीनों से यहाँ पे बहुत सारा अशांति व्याप्त है और ऑटोमेटिक ऐसे बात करें तो हमेशा किसी भी एग्जामिनेशन में नॉर्थ ईस्ट से प्रश्न पूछा जाता है। तो पहला प्रश्न ये है कि म्यांमार से म्यांमार से जो है कौन कौन से राज्य सीमा साझा करते हैं, तो आपके मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश। ध्यान में रखना असम जो है म्यांमार से सीमा साझा नहीं करता। बच्चों के मन में यहीं से कंफ्यूजन क्रिएट होता है, उनको लगता है कि ये पतला वाला हिस्सा जो है ये अंदर चला गया है और ये म्यांमार से सीमा साझा करता है। तो ध्यान में रखना कैप के रूप में इसे अरुणाचल प्रदेश म्यांमार से सीमा साझा करने से रोकता है। ठीक है, त्रिपुरा ऐसा राज्य है जो तीन तरफ से जो है बांग्लादेश से घिरा हुआ है। ठीक है, बांग्लादेश से कौन कौन से राज्य जो हैं सीमा साझा करते हैं आपके मिजोरम, त्रिपुरा, फिर आसाम, मेघालय, वेस्ट बंगाल। ठीक है, ध्यान में रखना, ये देखना ये आसाम भी सीमा साझा करता है यहाँ एक तरफ से और दो तरफ से। ठीक है, तो ध्यान में रखना, इसको प्रश्न पूछा जाता है। फिर भूटान से कौन कौन सा राज्य सीमा साझा करता है, अक्सर कंफ्यूजन हो जाता है, ध्यान में रखना। अभी बता रहा हूँ कंफ्यूजन कहाँ होता है। देखिए यदि भूटान की बात करें तो यहाँ से इससे सीमा साझा करने वाले राज्य हैं अरुणाचल प्रदेश आपके, असम, वेस्ट बंगाल और सिक्किम। होता क्या है कि बच्चों को लगता है कि मेघालय भी सीमा साझा करता है, तो ध्यान में रखना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा टॉपिक है ओकावोंगो डेल्टा। क्यों ये इंपॉर्टेंट है? देखिए ओकावांगो डेल्टा ये अंगोला के पूर्व जो पहाड़ी इलाके हैं यहाँ से नदी निकलती है ओकावांगो और ये अंतर्द्वीपीय डेल्टा का निर्माण करती है ओकावांगो स्वैम्प। ठीक है, यहाँ पे हुआ क्या है कि जो वायल उत्खनन करने वाली कंपनियां हैं ना, ज़्यादा यहाँ पे वायल उत्खनन करती हैं, जिसके कारण ये जैव विविधता का हॉटस्पॉट क्षेत्र है, इसके सामने बहुत सारा कठिनाई और संकट उत्पन्न हो गया है और इसी के कारण यह चर्चा में बना हुआ है। विशाल अंतर्देशीय डेल्टा है। ओकावांगो नदी अंगोला के ऊंचे पर्वतीय भागों से निकलती है और ओकावांगो डेल्टा कहाँ है, किस में बनाती है, वो बोत्सवाना में बनाती है। ठीक है, ध्यान में रखना। अगला हमारा इंपॉर्टेंट कंट्री है मिस्र। अरब गणराज्य का एक देश है, आपको पता होना चाहिए मिस्र। ठीक है, अब देखो यहाँ पे इसकी राजधानी कहाँ है? काहिरा है। मुद्रा मिस्री पाउंड है। अफ्रीका के उत्तरी पूर्वी भाग में ये सिनाई प्रायद्वीप है ना, इसी का एक हिस्सा ही है। यहाँ पे देखना जिसमें स्वेज नहर वगैरह भी जाता है, ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा देख रहे हो ना, स्वेज नहर भी है इसमें, ठीक है, ध्यान में रखना। यहाँ पे नील नदी की निचली, एक तो सिनाई प्रायद्वीप है सहित नील नदी का निचली घाटी है, इसके दोनों ओर जो है रेगिस्तान पड़ते हैं, ठीक है। एक यह एक बर्गर वर्गाकार टाइप का देश है और इसका समुद्र तट सपाट है। अरब की पहाड़ियाँ यहाँ की प्रमुख पर्वत श्रेणी है, ठीक है। यहाँ के आपके राष्ट्रपति आए हुए थे यहाँ पे आपके 26 जनवरी में, इसके मतलब मुख्य अतिथि के रूप में, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और मिस्र के साथ रिलेशन जो है, बायलैटरल रिलेशन आईआर के हिसाब से भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बना हुआ है, कई महीनों से चर्चा का विषय बना हुआ है, तो इसको ध्यान में रखना। तो ये थे इस बार के कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स। आपको ये लगता है करंट अफेयर्स पढ़ने के दौरान नेशनली रूप से कि कोई लोकेशन, कोई साइट्स इंपॉर्टेंट है, करंट अफेयर्स से एफिलिएटेड है, तो उसे ज़रूर देख लेना। बीपीएससी यदि साइट्स पूछता है तो ये करंट अफेयर्स से एफिलिएटेड साइट्स को ही पूछता है, ठीक है। मिलते हैं अगले किसी एपिसोड में, तब तक के लिए साइनिंग अप, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।